हेलो बच्चों, नमस्ते, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, अभी हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ अलजेब्रा का प्रॉब्लम सेट नंबर टू, ठीक है? तो इस वीडियो में हम कौन सा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, यहाँ पर हम लोग सॉल्व करने वाले हैं फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है? तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि choose the correct alternative answer for the questions given below, यानी कि यहाँ पर ना क्वेश्चंस दिए गए हैं और फिर उनके नीचे चार चार ऑप्शंस दिए गए हैं। तो आपको करना क्या है, जो भी ऑप्शन राइट होगा उसे आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है? तो ये रहा आपका फर्स्ट सब क्वेश्चन। देखो इसमें क्या लिखा है कि which one of the following is an irrational number, यानी कि आपको ये बताना है कि ये चारों में से कौन सा ऐसा नंबर है जो है इरेशनल, ठीक है? तो ये आप लोग कैसे बताओगे? देखो मैंने आपको इरेशनल के लिए कंडीशन क्या बताई थी कि जो भी आपका इरेशनल नंबर होता है ना उसका डेसिमल फॉर्म कैसा होता है, नॉन टर्मिनेटिंग, यानी कि वो टर्मिनेट नहीं होता और नॉन रिकरिंग भी होता है, मतलब यहाँ पे कोई नंबर रिपीट भी नहीं होता है, ठीक है? या फिर मैंने आपको एक और तरीका बताया था पहचानने का कि अगर कोई नंबर रूट के बाहर ना आए, जैसे कि मैं यहाँ पे अगर रूट टू की बात करूँ तो ये डायरेक्टली रूट के बाहर नहीं आ सकता है ना। अगर मैं यहाँ पे रूट फोर की बात करूँ तो ये मतलब ये बाहर आ सकता है। देखो मतलब अगर मैं स्क्वायर रूट ऑफ फोर की बात करूँ तो बताइए क्या हो जाएगा, टू, तो ये रूट के बाहर आ गया ना, यानी कि ये इरेशनल नंबर नहीं होगा, लेकिन ये रूट के बाहर नहीं आ पा रहा, इसीलिए ये हमारा इरेशनल नंबर होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग पहचान सकते हो। तो चलो देख लेते हैं ऑप्शंस को। पहला ऑप्शन क्या है बच्चों, देखिएगा root over sixteen upon twenty five. तो देखो क्या हम यहाँ से ये रूट को हटा सकते हैं, यस और नो, आपको क्या लगता है? तो देखो स्टूडेंट्स बिल्कुल हटा सकते हैं। सुनिए ध्यान से, ये जो आ, मतलब सिक्सटीन है, अगर मैं इसको रूट के बाहर निकालूं तो क्या हो जाएगा फोर, और ये जो ट्वेंटी फाइव है इसको मैं रूट के बाहर निकालूं तो क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे क्या आ गया बच्चों, फोर अपॉन फाइव आ गया। तो ये तो हमारा रैशनल नंबर है, क्योंकि रैशनल नंबर के लिए यही तो कंडीशन होती है ना कि आपका नंबर पी अपॉन क्यू के फॉर्म में होना चाहिए। तो ये देखो ये नंबर पी अपॉन क्यू के फॉर्म में है, है ना, यानी कि ये हमारा क्या हो जाएगा, रैशनल नंबर हो जाएगा, ठीक है। हमें तो इरेशनल नंबर बताना है, सही है ना। चलो आगे चलते हैं। इसको चेक करने के पहले इसको जरा देख लो, थ्री अपॉन नाइन। तो देखो ये भी पी अपॉन क्यू के फॉर्म में है, यानी कि ये आपका क्या है, रैशनल नंबर है, ठीक है। और अगर मैं ये वन नाइन्टी सिक्स की बात करूँ तो आपको क्या लगता है, स्क्वायर रूट ऑफ वन नाइन्टी six क्या होता है बच्चों, सोचो जल्दी से, अभी याद आएगा। याद आया? देखो अगर हम फोर्टीन का स्क्वायर करें ना, सुनो, अगर हम कहाँ पे करूँ, देखो फोर्टीन का मल्टीप्लाई फोर्टीन में कर दो, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, वन आया, फोर वन ज़ा फोर और ये वन फाइव, ठीक है, वन फोर ज़ा, और यहाँ पे देखना वन वन ज़ा वन, छः नौ, और यहाँ पे देखो कितना आया वन हंड्रेड एंड नाइन्टी सिक्स, यानी कि फोर्टीन का स्क्वायर क्या होता है बच्चों, वन हंड्रेड एंड नाइन्टी सिक्स होता है, इसीलिए वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखो रूट के बाहर निकल करके क्या हो गया, ये तो फोर्टीन हो गया, तो ये भी हमारा इरेशनल नंबर नहीं हो सकता, ठीक है। बाकी लास्ट में बचता है ये, तो यही है बच्चों आपका राइट आंसर। कैसे है मैं आपको बताती हूँ, सुनो। अगर आप इसका डेसिमल फॉर्म लिखना चाहोगे ना तो वो कैसा होगा, वो नॉन टर्मिनेटिंग होगा और रिकरिंग होगा। डेसिमल फॉर्म कैसे लिखा जाता है मैंने आपको बताया भी था, है ना। Decimal form of irrational number इस नाम से मैंने एक वीडियो बनाया है और मैंने आप लोग को बोला भी था कि आप लोग जरूर देख लीजिएगा। फिर भी जिन्होंने नहीं देखा है एक बार फिर से बोल रही हूँ, आप उसको जरूर देख लेना, ताकि कोई भी इरेशनल नंबर है जैसे कि root three, root root two, root seven, root five, ठीक है, तो उसका डेसिमल फॉर्म आप आसानी से निकाल पाओ, ठीक है। तो मैं एक काम करूंगी, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, या फिर अगर आप लोग यूट्यूब पे सर्च भी करोगे ना कि decimal form of irrational number, तो भी वो आ, मतलब आ जाएगा वीडियो और आप उसको देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा बच्चों, ये होगा, क्योंकि ये रूट के बाहर नहीं आ सकता। बताओ स्क्वायर रूट ऑफ फाइव क्या आप ऐसे डायरेक्टली मन में बता सकते हो, जैसे यहाँ पर बता दिया, जैसे यहाँ पर बता दिया, क्या हम यहाँ पे बता सकते हैं? नहीं बता सकते, ठीक है। इसीलिए यही हमारा क्या हो जाएगा बच्चों, राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि रूट फाइव क्या है, ये एक इरेशनल नंबर है, ठीक है। क्लियर हुआ आपको? चलो अब आगे चलते हैं, दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो इसमें क्या लिखा है कि which of the following is an irrational number. फिर से आप लोग को बताना है कि कौन सा यहाँ पे नंबर है जो क्या है, इरेशनल नंबर है, ठीक है। तो देखो मैंने आपको वही कंडीशन, कौन सी कंडीशन बताई थी कि जो इसका डेसिमल फॉर्म है वो कैसा होना चाहिए, नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग होना चाहिए। नॉन टर्मिनेटिंग का मतलब क्या, वो कहीं पे भी रुकना नहीं चाहिए और आ, कोई भी नंबर रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो चलो फिर हम लोग एक एक करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो बच्चों क्या है, 0.17, ये तो यहीं पे रुक गया, मतलब ये हमारा रैशनल नंबर इरेशनल नंबर नहीं हो सकता, ठीक है। चलो अब इसको चेक करो, 1.513, देखो इसके ऊपर क्या है बच्चों, बार, यानी इसके आगे अगर आप जाओगे ना तो 513, 513, 513 आते ही रहेगा, मतलब ये तो रिकरिंग हो गया और ऐसे नहीं चलेगा। मैंने आपको बताया था कि जो इरेशनल नंबर है वो कैसा होता है, नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग होता है, है ना, तो इसीलिए ये भी नहीं होगा। बाकी इसमें देख लीजिए, इसके ऊपर भी बार है, मतलब ये भी क्या है बच्चों, रैशनल नंबर, मतलब इरेशनल नंबर नहीं हो सकता, क्योंकि अगर हम इसके आगे गए ना तो 46, 46, 46 आते ही रहेगा, ठीक है। चलो अब इसको चेक करो, बताओ क्या ये इरेशनल नंबर है। तो कंडीशन क्या थी कि नॉन टर्मिनेटिंग होना चाहिए और नॉन रिकरिंग होना चाहिए। तो ध्यान से देखो यहाँ पे क्या है, 0.10, ठीक है, फिर क्या आया 100, फिर इसके आगे गए तो 1000, यानी कि तीन बार जीरो। देखो यहाँ पे जीरो बढ़ते हुए जा रहा है और फिर इसके आगे क्या है बच्चों, डॉट है, ठीक है। यानी एक बात तो कंफर्म हो गई कि ये क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग है, ठीक है, और नॉन रिकरिंग है कि नहीं ये आप कैसे पहचानोगे। तो देखो यहाँ पर क्या है, वन जीरो, फिर क्या आया वन जीरो जीरो वन, फिर यहाँ पे क्या आया वन जीरो जीरो, और इसके आगे जाएंगे तो यहाँ पे वन और फिर चार बार जीरो आएगा, पांच बार जीरो आएगा, है ना। मतलब यहाँ पर ना कोई भी नंबर रिपीट नहीं होने वाला, जैसे यहाँ पे हो रहा था यहाँ पे कोई भी नंबर रिपीट नहीं हो रहा, ठीक है। इसीलिए यही आपका क्या होगा बच्चों, राइट आंसर होगा, यानी इरेशनल नंबर होगा, ठीक है। यस, तो इसको आप लोग टिक कर लीजिएगा। कर दूं मैं, ऐसे कर दो, रुको मैं ना ऐसे बॉक्स में कर देती हूँ, बाकी आप लोग अपनी टेक्स्ट बुक में ऐसे करके टिक कर लेना।
ये थर्ड वन देख लीजिएगा, इसमें क्या लिखा है कि decimal expansion of which of the following is non terminating recurring, यानी कि आप लोग को ये बताना है, जैसे यहाँ पर ये रैशनल नंबर्स दिए गए हैं तो किसका डेसिमल फॉर्म, अ, क्या होगा, नॉन टर्मिनेटिंग और रिकरिंग, ठीक है। तो नॉन टर्मिनेटिंग और रिकरिंग चेक करने के लिए मैंने आपको कुछ बातें बताई थी, याद है, बताया था ना कि जैसे, अ, कोई भी रैशनल नंबर दिया गया है, ठीक है, और अगर उसका डिनोमिनेटर जो है ना, मतलब जब हम उसके फैक्टर्स निकाले तो टू या फिर फाइव आए तो फिर वो कैसा होगा, वो टर्मिनेटिंग हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर टू और फाइव नहीं आता है, मतलब दूसरा ही कुछ आ जाता है, तो फिर वो क्या होगा, नॉन टर्मिनेटिंग और रिकरिंग होगा, ठीक है। तो चलो फिर हम एक एक करके चेक कर लेते हैं स्टूडेंट्स। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे इसका डिनोमिनेटर क्या है, फाइव, ठीक है, क्या आ गया फाइव, तो फाइव का तो बस एक ही फैक्टर होगा ना, ओनली वन फैक्टर, राइट। तो यहाँ पे फाइव आ गया। मैंने आपको कंडीशन में क्या बताया था कि या तो टू आए या फिर फाइव आए, तो देखो यहाँ पे फाइव आ रहा है ना, या फिर दोनों भी आ सकते हैं और बोथ भी आ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फाइव आ रहा है, मतलब ये कैसा हो जाएगा, ये तो टर्मिनेटिंग हो जाएगा, यानी ये आपका राइट आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। फिर उसके बाद इसको देख लीजिएगा सोलह, तो चलो इसको भी, मतलब इसके भी हम लोग फैक्टर्स निकाल लेते हैं। तो अगर मैं सिक्सटीन के फैक्टर्स यहाँ पे निकालूं, देखो जरा ध्यान से, तो किससे जाएगा, टू से, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर ये टू से जाएगा, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू। तो देखो बच्चों इसके फैक्टर्स क्या आए हैं, टू टू टू, है ना, टू के अलावा और कुछ आया क्या, नहीं आया ना, तो दो और पाँच आए तो फिर वो क्या होता है, वो हमारा रैशनल नंबर होता है टर्मिनेटिंग, है ना। तो ये क्या है बच्चों, ये तो टर्मिनेटिंग है, हमें तो नॉन टर्मिनेटिंग और रिकरिंग बताना था, मतलब ये भी आपका राइट आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। यस, अब इसको जरा चेक कर लो, यहाँ पे क्या है इलेवन, तो इलेवन को फैक्टराइज करो जरा, चलो बताओ क्या ये टू से जाएगा, थ्री से जाएगा, नहीं ना, फाइव से जाएगा, नहीं जाने वाला, ये डायरेक्टली किससे जाएगा, इलेवन से जाएगा, इलेवन वन से इलेवन, ठीक है। तो देखो इलेवन के कितने फैक्टर्स आए, ओनली वन फैक्टर, यानी कि इलेवन, बराबर। तो देखो इलेवन तो मैंने आपको बताया नहीं था, मतलब दो आए या फिर पाँच आए या फिर दोनों आए तो फिर वो टर्मिनेटिंग होता है, बाकी इन दोनों को छोड़ करके और कुछ भी अगर आया तो फिर वो क्या होता है, वो रैशनल नंबर होता है नॉन टर्मिनेटिंग और रिकरिंग, ठीक है। मैंने आपको ये बताया था, कौन से Practice Set में बताया था, Practice Set 2.2 में, तो आप लोग को याद होगा, नहीं याद है तो अच्छे से समझ लीजिए ये वाली कंडीशन, ठीक है ना। तो यही आपका क्या हो जाएगा बच्चों, राइट आंसर हो जाएगा, और इसको आप लोग लॉक कर दीजिएगा, ठीक है, यस। और अगर आप इसको चेक करना चाहते हैं तो कर लो, 25 के फैक्टर्स निकालो, चलो फटाफट से 25 के फैक्टर्स किससे जाएगा, पाँच से, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, फाइव वन से फाइव। तो देखो बच्चों इसके फैक्टर्स क्या है, फाइव ओनली, है ना। तो अगर फैक्टर फाइव आया मतलब ये क्या हो जाएगा, इसका डेसिमल फॉर्म हो जाएगा टर्मिनेटिंग, ठीक है, इसीलिए ये भी हमारा राइट आंसर नहीं होगा, है ना। तो कौन सा ऑप्शन राइट है, option C is your right answer, इसे आप लोग टिक कर लीजिएगा और फिर हम बढ़ चलते हैं आगे, ठीक है। समझ में आया ना आपको कैसे किया हमने। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये फोर्थ वन देख लेते हैं। देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि every point on the number represent, एक मिनट यहाँ पे नंबर लाइन आएगा शायद से, मैं टेक्स्ट बुक देखूँ क्या, एवरी, हाँ देखो यहाँ पे नंबर लाइन आएगा, मैंने भूल गई हूँ लिखना। नंबर लाइन आप लोग जानते हैं ना, देखो क्या लिखा है यहाँ पे कि every point on the number line represent which of the following numbers. जैसे कि यहाँ पर मैंने एक नंबर लाइन बना दिया, ये लीजिए, ठीक है, ये है हमारा नंबर लाइन, है ना। तो नंबर लाइन का हर एक पॉइंट जो है ना बच्चों, वो क्या रिप्रेजेंट करता है बताओ? क्या वो नेचुरल नंबर को रिप्रेजेंट करता है या फिर इरेशनल नंबर को या फिर रैशनल नंबर को या फिर रियल नंबर्स को? क्या लगता है आपको कौन सा आंसर राइट होना चाहिए? तो अगर मैं ये नेचुरल नंबर की बात करूँ बच्चों, तो नेचुरल नंबर को ये नंबर लाइन प्रेजेंट तो करता है, लेकिन सारे जो पॉइंट होते हैं वो सबके सब नेचुरल नंबर को प्रेजेंट नहीं करते, क्योंकि नेचुरल नंबर कहाँ से शुरू होता है? ये तो वन से शुरू होता है, ठीक है। बाकी देखो नंबर लाइन के ऊपर जीरो भी आता है और ये निगेटिव नंबर्स भी आते हैं, है ना, यानी कि नेचुरल नंबर आंसर नहीं हो सकता। यहाँ पे इन्होंने एवरी पॉइंट की बात की है, देखो क्या लिखा है कि every point on the number line, यानी हर एक पॉइंट, क्या हर एक पॉइंट नेचुरल नंबर को रिप्रेजेंट करेगा? नहीं, नेचुरल नंबर को इसके आगे के नंबर्स जो है, मतलब इसके आगे जो पॉइंट रहेंगे वो रिप्रेजेंट करेंगे, मतलब ये आपका राइट आंसर नहीं हो सकता। बाकी इरेशनल नंबर की बात कर लो तो क्या हर एक पॉइंट इरेशनल नंबर को रिप्रेजेंट करेगा? नहीं करेगा। जहां पर रूट टू, रूट थ्री, ठीक है, जहां पर रूट टू और रूट थ्री आएगा वो तो इरेशनल नंबर को प्रेजेंट करेगा। बाकी इसके अलावा अगर माइनस वन आया ये वाला पॉइंट या फिर ये वाला पॉइंट, तो क्या ये सभी इरेशनल नंबर है? नहीं है ना। यहाँ पे हर पॉइंट की बात की जा रही थी तो हर एक पॉइंट इरेशनल नंबर को रिप्रेजेंट नहीं करता है, यानी ये भी आपका राइट आंसर नहीं होगा, ठीक है। बाकी इसको चेक कर लो, रैशनल नंबर, क्या हर एक पॉइंट रैशनल नंबर को रिप्रेजेंट करता है? तो देखो बच्चों ये सारे रैशनल नंबर तो है, लेकिन इसी नंबर लाइन के ऊपर रूट टू भी कहीं पर आता है, रूट थ्री भी कहीं पर आता है, तो रूट टू और रूट थ्री क्या ये रैशनल नंबर है? नहीं है ना, वो रैशनल नंबर है ही नहीं। तो जब नहीं है तो हर एक पॉइंट रैशनल नंबर को कैसे रिप्रेजेंट करेगा? बाकी सारे नंबर्स ये जो मैंने सामने लिखे वो तो रैशनल नंबर है, लेकिन ये दोनों रैशनल नंबर नहीं है। और इसी तरीके से रूट फाइव, रूट सेवन ये सभी भी ये नंबर लाइन के ऊपर आते हैं, ठीक है, जो, जो क्या होते हैं, जो रैशनल नंबर नहीं होते, ठीक है। तो हर एक पॉइंट रैशनल नंबर को भी रिप्रेजेंट नहीं करता है, यानी कि ये भी आपका राइट आंसर नहीं होगा। बाकी बचता है ये लास्ट में रियल नंबर, तो यही बच्चों आपका राइट आंसर होगा। बताती हूँ कैसे, रुको एक्सप्लेन करती हूँ आप लोगों को। देखो रियल नंबर क्या होता है पता है ना, याद है आप लोगों को, मैंने स्टार्टिंग में पूरा अच्छे से डायग्राम बना करके बताया था कि रियल नंबर के अंदर रैशनल नंबर्स भी आते हैं और ये इरेशनल नंबर्स भी आते हैं, यानी जितने भी नंबर्स होते हैं ना सब के सब किस में आते हैं बच्चों, ये रियल नंबर के अंदर ही आते हैं, ठीक है। जैसे कि नेचुरल नंबर हो गया, इंटीजर हो गया, होल नंबर हो गया, ठीक है, रैशनल नंबर, इरेशनल नंबर, ये सभी के सभी क्या होते हैं, रियल नंबर होते हैं, ठीक है। और ये सब यहाँ पे दिखाए जाते हैं। जैसे कि जो हमारा नंबर लाइन है, देखो अगर मैं ये माइनस वन की बात करूँ तो माइनस वन रियल नंबर होता है, ठीक है। अगर मैं ये रूट टू की बात करूँ तो ये क्या है, इरेशनल नंबर, लेकिन ये रियल नंबर भी है क्योंकि रियल नंबर के अंदर ही इरेशनल नंबर आते हैं। देखो मैं आपको थोड़ा सा याद करवाती हूँ रियल नंबर्स, ठीक है। देखो रियल नंबर के अंदर ना इरैशनल नंबर्स भी आते हैं बच्चों, याद रखिएगा, और रैशनल नंबर्स भी आते हैं, ठीक है। तो चाहे आपका नंबर इरैशनल हो या फिर रैशनल हो, सब के सब क्या होते हैं, Real numbers ही होते हैं, ठीक है। इसमें बड़ा कंफ्यूजन होता है, तो कंफ्यूजन की कोई बात नहीं है। जो पहला वीडियो मैंने अपलोड किया था ना ये चैप्टर का, आप उसको ज़रूर अच्छे से एक बार देख लीजिएगा, और जो डायग्राम मैंने बना करके बताया था ना उसे भी आप लोग अपनी नोटबुक में ज़रूर बना लीजिए और उसको टाइम टू टाइम पढ़ते रहिए, ठीक है। इससे क्या होगा, आप लोग ये नंबर को लेकर के कंफ्यूज नहीं होगे, नहीं तो इसमें बड़ा कंफ्यूजन होता है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं, real number, rational number, irrational number, तो ऐसा आपके साथ नहीं होना चाहिए, ठीक है। यस, तो ये है बच्चों आपका राइट आंसर, आप लोग इसको टिक कर लीजिएगा। यहाँ पर हमने कितने क्वेश्चंस सॉल्व किए, तो चार क्वेश्चंस हम लोग कर चुके हैं, आप देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्या दिया है कि ये जो है 0.4 बार, इसका ना p अपॉन क्यू फॉर्म हम लोगों को बताना है कि इसका p अपॉन क्यू फॉर्म ये होगा या फिर ये होगा या फिर ये या फिर ये, ठीक है। तो ये हम कैसे करते थे याद है आप लोगों को। सबसे पहले हम लोग इसको अज्यूम करेंगे, क्या अज्यूम करेंगे, देखो इस तरीके से मैं आपको ना सॉल्व करके बताती हूँ। Let x which is equal to क्या हो जाएगा 0.4 बार, ठीक है। और इसको हम लिखते थे इक्वेशन नंबर वन, है ना। फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर दोनों साइड में मल्टीप्लाई करेंगे। किससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो मैंने आपको क्या बताया था कि अगर पॉइंट के बाद कोई एक नंबर रिपीट होता रहेगा तो फिर टेन से मल्टीप्लाई करने का, दो नंबर रिपीट होते रहेंगे तो हंड्रेड से करने का, ठीक है। इसी तरीके से जीरो के जो नंबर है वो बढ़ते जाते हैं। तो यहाँ पे देखो एक ही नंबर रिपीट हो रहा है ना स्टूडेंट्स। देखो ये बार का मतलब क्या, फोर के ऊपर बार मतलब क्या, ये जो है ना इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं 0.444 करके, है ना, फोर फोर यहाँ पे रिपीट होते जा रहा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे बोथ साइड्स बाई टेन। तो अगर मैं इसमें टेन से मल्टीप्लाई करूँ तो यहाँ पे हो जाएगा टेन एक्स और यहाँ पर क्या होगा बच्चों, फोर पॉइंट फोर बार होगा। पता है ना आप लोगों को कैसे किया मैंने, देखो यहाँ पे क्या है जीरो पॉइंट फोर बार है ना। अगर मैं इसमें टेन से मल्टीप्लाई करूँ तो ये जो फोर है ना ये यहाँ पर आ जाएगा और बाकी फोर बार बार आते जा रहा है ना, तो यहाँ पर हम लोग फोर के बाद पॉइंट मतलब फोर के ऊपर बार लगा देंगे, ठीक है। इसको हम क्या लिखेंगे, इक्वेशन नंबर टू। फिर हम क्या करते थे, इक्वेशन नंबर टू में से वन को माइनस करते थे। देखो इक्वेशन नंबर टू में से वन को हम लोग माइनस करेंगे, तो देखिए लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से माइनस करेंगे, राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड से। तो फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेन एक्स माइनस एक्स, और यहाँ पे क्या होगा बच्चों, फोर पॉइंट फोर बार माइनस जीरो पॉइंट फोर बार, ठीक है। यस, इतनी बातें आपको समझ में आई। ये देखो टेन एक्स माइनस एक्स करेंगे तो क्या आएगा स्टूडेंट्स, नाइन एक्स आ जाएगा। फिर यहाँ पे देखो फोर बार माइनस फोर बार आ जाएगा यहाँ पे जीरो, और फोर माइनस जीरो करने पे क्या आएगा बच्चों, फोर आएगा, ठीक है। अब ये जो नाइन यहाँ पे दिखाई दे रहा है इसको हम लोग ये साइड बुला लेंगे, तो जब ये इधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, यानी x which is equal to क्या आ जाएगा, फोर अपॉन नाइन आ जाएगा, ठीक है। तो देखिएगा इसका ये जो फॉर्म आया मतलब p upon Q form क्या आ गया बच्चों, फोर अपॉन नाइन, ठीक है। तो बताइए फोर अपॉन नाइन कहाँ पर है, तो ध्यान से देखो आपको मिलेगा, ये देखो ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यही है स्टूडेंट्स आपका राइट आंसर। इसको आप लोग लॉक कर दीजिए इस तरीके से, है ना, ये बाहर ना जाने पाए, ऐसे करके बंद कर दो इसको, ठीक। बाकी सब गलत है, यही आपका राइट आंसर है, ठीक। तो अच्छे से इसकी प्रैक्टिस करो। चलो अब आगे चलते हैं। अगला यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि which of the following is not a surd. आपको ये बताना है, एक मिनट रुकिए, which of the following is not a surd. तो ये क्वेश्चन ऐसा नहीं होना चाहिए था, रुको मैंने ना क्वेश्चन गलत लिख लिया है। यस देखो स्टूडेंट्स, मैंने ना आ, ये सेवेंथ क्वेश्चन लिख दिया है, बाकी ऑप्शन वही है। चलो मैं इसको ठीक करती हूँ, ठीक है। चलो एक बार फिर से लिख लेते हैं, दोबारा से मेहनत कर लेते हैं, है ना। सिक्स्थ क्वेश्चन क्या है देखो मैं, what is root N, छोटा छोटा लिखना पड़ेगा। What is root n if n is not a perfect square number, ठीक है, not a perfect square number, ठीक। ये है बच्चों आपका क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन में क्या बताया गया है कि अगर मतलब ये जो है ना स्क्वायर रूट ऑफ एन, ध्यान से समझिएगा क्या लिखा है इन्होंने कि what is square root of n if n, n क्या है, not a perfect square number, यानी कि अगर एन परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है तो फिर स्क्वायर रूट ऑफ एन क्या होगा, नेचुरल नंबर होगा, रैशनल नंबर होगा, इरेशनल नंबर होगा, या फिर तीनों भी होगा। तो ये हम कैसे पता लगाएंगे, सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि परफेक्ट स्क्वायर नंबर का मतलब क्या होता है। तो देखो बच्चों, जैसे अगर मैं फोर की बात करूँ तो फोर क्या है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, है ना। क्योंकि देखो अगर मैं फोर का स्क्वायर रूट आपसे पूछूं तो आप डायरेक्टली क्या बोलोगे, टू बोलोगे, यानी ये आपका परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। इसके अलावा अगर मैं नाइन की बात करूं तो नाइन भी हमारा परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। देखो स्क्वायर रूट ऑफ नाइन क्या होता है, थ्री होता है, ठीक है। वैसे ही अगर मैं ये सिक्सटीन की बात करूं तो ये भी क्या है बच्चों, ये भी हमारा परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, है ना, क्योंकि इसका स्क्वायर रूट क्या होता है, फोर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने क्या बोला कि अगर एन परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, यानी एन के प्लेस पे परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं आना चाहिए, तो परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं मतलब कौन, चलो हम थ्री ले सकते हैं क्योंकि थ्री परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है। इसके अलावा आप फाइव भी ले सकते हो क्योंकि फाइव भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, ठीक है। तो अगर मैं इसको रूट के अंदर कर दूं, जैसे ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है ना, मैंने इसके ऊपर ये रूट चढ़ा दिया, या फिर फाइव देखो ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, मैंने यहाँ पे ये रूट लगा दिया, ठीक है। तो फिर बताइए कि ये कौन सा नंबर होगा, ये नेचुरल नंबर होगा, रैशनल होगा, या फिर इरेशनल होगा, या फिर तीनों भी होगा। तो बताओ रूट थ्री क्या होता है बच्चों, रूट थ्री बताओ क्या यहाँ से ये रूट हट पाएगा, नहीं हट पाएगा, है ना। यानी ये आपका क्या हो जाएगा, इरेशनल नंबर होगा। नेचुरल नंबर ये नहीं हो सकता क्योंकि नेचुरल नंबर तो वन से शुरू होता है और इसके अंदर कोई भी इस तरीके से रूट वाले नंबर्स नहीं आते, ओके।
और ये रैशनल नंबर भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि रैशनल नंबर तो पी अपॉन क्यू के फॉर्म में होता है, बाकी बचता है ये रैशनल नंबर। तो यहाँ पर ये जो आपको नंबर्स दिखाई दे रहे हैं ये क्या है बच्चों? इरेशनल नंबर्स हैं, ठीक है। इसीलिए आप इसको लॉक कर दीजिएगा, यही है आपका राइट आंसर, ठीक है। अगर एन आपका परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है तो फिर स्क्वायर रूट ऑफ एन क्या होगा? तो वो होगा इरेशनल नंबर, ठीक है। क्लियर हुआ आप लोगों को? यस। तो यहाँ पर हमने ये सिक्स्थ वाला सब क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया। अब बारी है सेवन्थ वाले क्वेश्चन की, जो मैंने यहाँ पे पहले लिख दिया था। देखो ऑप्शन कैसे मैंने चेंज कर दिया था, है ना। चलो देख लेते हैं क्या यहाँ पे कि which of the following is not a surd. आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा सर्ड नहीं है, ठीक है। यानी इनमें से, अ, तीन तो सर्ड है, लेकिन कोई एक ऐसा है जो सर्ड नहीं है, ठीक है। तो बताओ, सर्ड के लिए मैंने आपको कंडीशंस क्या बताई थी? पहला तो ये बताया था कि जो सर्ड का ऑर्डर है ना वो वन से बड़ा होना चाहिए, ठीक है। और दूसरा कंडीशन मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि ये जो है ये पॉजिटिव रैशनल नंबर होना चाहिए। और तीसरी कंडीशन मैंने आप लोग को क्या बताई थी कि जो आपका रूट है वो कैसा होना चाहिए, तो इरेशनल रूट होना चाहिए, मतलब यहाँ से ये जो रूट है ना वो गायब नहीं होना चाहिए, हटना नहीं चाहिए, ठीक है। तो चलो फिर एक एक करके हम लोग चेक करते हैं। तो देखो बच्चों, अगर हम इसकी बात करें तो पहली कंडीशन क्या थी कि जो ऑर्डर है वो वन से बड़ा होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो स्टूडेंट्स, इसका ऑर्डर क्या है, टू, यानी वन से बड़ा है, मतलब पहली कंडीशन यहाँ पे सेटिस्फाई हो गई, ठीक है। दूसरी कंडीशन ये होना चाहिए पॉजिटिव रैशनल नंबर, तो सेवन पॉजिटिव रैशनल नंबर है, यानी कि दूसरी कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गई। और तीसरा कंडीशन मैंने क्या बताया था कि इरेशनल रूट होना चाहिए। तो बताइए क्या ये इरेशनल रूट है? तो देखो बच्चों रूट सेवन, ठीक है। अगर मैं सेवन को फैक्टराइज करूँ तो फिर ये सात बार में ही जाएगा, है ना, यानी यहाँ पे सात ही आएगा, मतलब ये बाहर नहीं निकलने वाला, ठीक है। अगर ऐसे दो बार सात आता ना रूट के अंदर, देखो ऐसे दो बार सात आता तो हम क्या करते, इसको बाहर ले लेते तो ये एक साथ हो जाता, ठीक है। लेकिन यहाँ से कुछ भी बाहर नहीं जाने वाला, मतलब ये जो रूट का साइन है ना ये यहाँ से नहीं हटेगा, ठीक है। इसीलिए ये हमारा सर्ड है। सर्ड के लिए तीनों ही कंडीशन यहाँ पे सेटिस्फाई हो गई जो हमें चाहिए थी, मतलब दिस इज योर सर्ड, ठीक है। अगर हम वो सेवनटीन की बात करें, क्यूब रूट ऑफ सेवनटीन, तो बताइए क्या वो सर्ड है? हमें तो नहीं बताना है, ठीक है। तो हम लोग सर्ड चेक कर लेते हैं। तो देखो पहली कंडीशन क्या थी कि ऑर्डर वन से बड़ा होना चाहिए, इसका ऑर्डर थ्री है, ठीक है। पहली कंडीशन हो गई। पॉजिटिव रैशनल नंबर होना चाहिए इसके अंदर वाला नंबर, ठीक है, मतलब रेडिकेंट, तो वो पॉजिटिव भी है रैशनल भी है, यानी दूसरी कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गई। तीसरा ये इरेशनल रूट होना चाहिए, तो क्या ये इरेशनल रूट है स्टूडेंट्स? क्या हम इसको रूट के बाहर निकाल सकते हैं? कोई ऐसा नंबर है क्या जिसको तीन बार मल्टीप्लाई करो और सेवनटीन मिले? सोचो जल्दी से, कोई ऐसा नंबर नहीं है, इसीलिए यहाँ से ये जो क्यूब रूट है ना ये नहीं हटने वाला, ठीक है। तो ये आपका सर्ड है, ठीक है, ये भी सर्ड है, ये भी सर्ड है। बाकी इसको जरा चेक करो, पहली कंडीशन कि जो हमारा ऑर्डर है वो होना चाहिए वन से बड़ा, तो देखो इसका ऑर्डर वन से बड़ा है। दूसरा जो रेडिकेंट है वो क्या होना चाहिए, पॉजिटिव रैशनल नंबर होना चाहिए, तो 64 पॉजिटिव भी है रैशनल नंबर भी है। तीसरा कंडीशन क्या है कि ये इरेशनल रूट होना चाहिए, तो क्या 64 इरेशनल रूट है? चलो यहाँ पे चेक कर लेते हैं। 64 को हम फैक्टराइज करते हैं, ठीक है।
तो कित मतलब ये किससे जाएगा, दो से जाएगा ना, टू थ्री ज़ा टू टू ज़ा, फिर टू सिक्सटीन ज़ा टू एट ज़ा टू फोर ज़ा टू टू ज़ा और लास्ट में आ गया टू वन ज़ा टू, ठीक है। यस, तो यहाँ पे क्या आया स्टूडेंट्स देखिएगा, चलो मैं यहाँ पे रूट के अंदर ज़रा लिख दूँ अच्छे से, कितने बार है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो एक दो तीन चार पाँच, ये छः बार है, ठीक है, दो दो चार दो छः, कितने बार लिखा मैंने, दो दो चार दो छः, ठीक है। यहाँ पे क्या है बच्चों देखो 64 के प्लेस पे हमने क्या लिख दिया, ये लिख दिया है ना। अब हम लोग क्या करेंगे तो जोड़ी बनाएंगे। तो देखो यहाँ पर क्या है, क्यूब रूट है ना, तो हमें कोई ऐसा नंबर लेना है जो तीन बार आता हो, ठीक है। तो देखो एक काम करेंगे, ये जो है यहाँ पे देखो इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, टू टू ज़ा फोर, ठीक है, ये देखो टू टू ज़ा फोर और यहाँ पे आ गया टू टू ज़ा फोर और इधर क्या है, क्यूब रूट है, ठीक है। तो देखो ये जो फोर है ना बच्चों, ये कितनी बार है, तीन बार है, बराबर। और यहाँ पे क्या है, क्यूब रूट भी है, तो अगर मैं चाहूँ तो इन सभी को मतलब यहाँ से ये क्यूब रूट हटा सकती हूँ। तो जब ये क्यूब रूट हटेगा ना तो ये यहाँ पे बाहर आ जाएगा, क्या आएगा, फोर, है ना, क्योंकि यहाँ पर क्यूब रूट था और, और फोर हमें तीन बार भी मिला, ठीक है। यानी यहाँ से ये जो रूट है ना, ये जो क्यूब रूट है ये हट रहा है। मैंने आपको क्या बताया था कंडीशन, लास्ट वाली कंडीशन क्या थी कि जो रूट है वो हटना नहीं चाहिए, लेकिन यहाँ से तो हट गया। हटने का मतलब क्या है कि ये आपका सर्ड हो ही नहीं सकता, क्योंकि सर्ड के लिए तीनों ही कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। तो यहाँ पे दो कंडीशन तो हमने सेटिस्फाई कर ली, लेकिन तीसरा वाला कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुआ। So therefore this is a surd, ये आपका सर्ड मतलब ये आपका सर्ड नहीं है, ठीक है, बाकी सब तो है लेकिन यही एक ऐसा है जो सर्ड नहीं है, ठीक है। बाकी अगर आप चाहो तो इसको भी चेक कर सकते हो। पहला कंडीशन ऑर्डर जो है वो वन से बड़ा होना चाहिए, जी बिल्कुल है। फिर पॉजिटिव रैशनल नंबर होना चाहिए रेडिकेंट, तो वो भी है, ठीक है। तीसरा कंडीशन कि इरेशनल रूट होना चाहिए, तो 193 क्या ये इरेशनल रूट है? तो जी हाँ, ये इरेशनल रूट है स्टूडेंट्स, ठीक है। कोई ऐसा नंबर नहीं है जिसको आप, आप दो बार मल्टीप्लाई करो और आपको मिल जाए 193, कोई ऐसा नंबर नहीं है, ठीक है। इसके लिए ये आपका सर्ड होगा, बराबर। तो यहाँ पे राइट आंसर ये होगा, इसको आप लोग टिक कर लीजिएगा। चलिए अभी आगे चलते हैं। समझा ना पक्का आप लोगों को समझ में आएगी नहीं? हमने प्रैक्टिस सेट के अंदर भी इस टाइप के क्वेश्चंस, कई सारे क्वेश्चन सॉल्व किए थे, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अगला यहाँ पे है कि write the order of the surd cube root of root five, ठीक है। अब हमें इसका ऑर्डर बताना है, तो अगर ऐसा बस दिया रहे तब तो आप ऑर्डर बता सकते हो। अगर बस क्यूब रूट है तो आप सीधे सीधे बोल दोगे कि इसका ऑर्डर होगा थ-, अ, मतलब थ्री होगा। और अगर ऐसा कुछ दे दे तब बताओ इसका ऑर्डर बता सकते हो? अभी तक तो नहीं सीखा ना, लेकिन हाँ इसके बाद आप सीख जाएंगे। देखो बहुत सिंपल है, पता है क्या करने का, एकदम आसान सा तरीका आप लोग को बताती हूँ। देखो इसका ऑर्डर क्या है बच्चों, ये वाला जो रूट आपको दिखाई दे रहा है इसका ऑर्डर है थ्री, ठीक। और इसका ऑर्डर क्या है यहाँ पे देखो क्या है, स्क्वायर रूट ऑफ फाइव, यानी इसका ऑर्डर क्या है टू, कुछ नहीं मतलब क्या टू, बस इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दो, थ्री टू ज़ा क्या हो जाएगा सिक्स, सिक्स कहाँ पर है, यहाँ पर है, तो ये हो गया स्टूडेंट्स आपका राइट आंसर, ठीक है। समझ पाए कि नहीं समझे ना? एक और तरीका आप लोग को समझा देती हूँ, सुन लो।
ये भी एक तरीका है कि जो भी ऑर्डर है ना दोनों ही रूट्स के, ठीक है, उनका आपस में मल्टीप्लाई कर दो, आपको मिल जाएगा। बाकी एक और तरीका सीख लो ज़रा, आपको सब कुछ पता होना चाहिए। आप लोग एक बात जानते हो क्या, बताओ कि नहीं, वो आप लोगों को अभी तक बताया नहीं, चलो सुन लो। ये जो है ना स्क्वायर रूट ऑफ एक्स, इसको हम ऐसे करके लिख सकते हैं, एक्स का पावर वन बाई टू, यानी कि मैंने क्या किया, ये जब ये रूट हटाया ना तो मैंने इसका पावर क्या ले लिया, वन बाई टू, दोनों का मीनिंग सेम होता है, ठीक है। वैसे ही अगर यहाँ पर ये होता क्यूब रूट ऑफ एक्स, तो इसको हम कैसे लिखते हैं, एक्स का पावर वन बाई थ्री, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या था, क्यूब रूट था ना, तो हम क्या लिखते हैं, वन बाई थ्री लिखते हैं। वैसे ही अगर यहाँ पे फोर्थ रूट होता तो फिर हम क्या लिखते हैं, एक्स का पावर वन बाई फोर लिखते, ठीक है। तो यहाँ पर ज़रा आप लोग समझिएगा, यहाँ पे क्या है बच्चों, रूट ओवर फाइव, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, क्यूब रूट, तो अगर मैं ये क्यूब रूट हटाऊँ तो फिर इसका पावर मुझे क्या लिखना होगा, वन बाई थ्री लिखना होगा, ठीक है। यस, इतनी बातें आपको समझ में आई। फिर देखिएगा यहाँ पर ये जो फाइव है इसका मतलब ये किसमें है, रूट में है ना, तो अगर मुझे ये रूट हटाना है तो बताओ मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, फाइव का पावर वन बाई टू करके लिख सकती हूँ, कैसे, अभी अभी आपको एग्जाम्पल से समझाया था, ठीक है। और फिर इसका पावर क्या है बच्चों, वन बाई थ्री, ठीक। इतनी बातें आपको समझ में आई। अब आप लोग एक बात तो जानते हो कि ये जो आ, मतलब पावर से वो आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं, तो चलो मल्टीप्लाई करते हैं, वन वन ज़ा वन और टू थ्री ज़ा क्या हो जाएगा सिक्स, यानी इसका जो डिनोमिनेटर है मतलब इसका जो पावर है वो क्या आ गया वन बाई सिक्स, ठीक है। तो देखो बच्चों ये जो वन बाई सिक्स है, फाइव का पावर वन बाई सिक्स, इसको हम ऐसे करके लिख सकते हैं सिक्स्थ रूट ऑफ फाइव करके लिख सकते हैं। जैसे कि सुनिए, अगर ऐसे है क्यूब रूट ऑफ फाइव तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, फाइव का पावर वन बाई थ्री। वैसे ही अगर ऐसा है फाइव का पावर वन बाई सिक्स तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, सिक्स्थ रूट ऑफ फाइव करके लिख सकते हैं, ठीक है। यस, तो अब बताओ इसका पावर, इसका ऑर्डर क्या है बच्चों, देखो यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है सिक्स, तो इसीलिए आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा सिक्स, ठीक है। तो वो जो मैंने आसान तरीका बताया था वैसे भी कर सकते हो, बाकी अगर आपको ऐसे समझना है तो ऐसे समझो, आपकी मर्जी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला यहाँ पे क्या है कि which one is the conjugate pair of root two plus root three, यानी कि इसका कॉन्जुगेट पेयर हम लोगों को बताना है। तो कॉन्जुगेट का मीनिंग मैंने आप लोगों को बताया था ना, याद है? हम लोग क्या करते हैं ये जो साइन रहता है उसको बस चेंज कर देते हैं, यानी कि ये प्लस के जगह पे क्या आ जाएगा बच्चों, माइनस, ठीक है। तो चलो देखते हैं कि प्लस के जगह पे माइनस कहाँ पर आता है। यहाँ पे देखो क्या है, माइनस टू, फिर रूट फाइव प्लस, यहाँ पे देखो प्लस है, मतलब ये नहीं चलेगा, ठीक है। अच्छा इसमें देख लो माइनस टू प्लस, ये देखो यहाँ पे प्लस आ गया, मतलब ये भी नहीं, ये भी नहीं चलेगा, ठीक है। बाकी अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर क्या है बच्चों, two root three minus root five, तो क्या ये चलेगा? आपको लगेगा चलेगा, लेकिन नहीं चलेगा। अरे देखो तो सही, यहाँ पे क्या है, रूट के अंदर फाइव, यहाँ पे रूट के अंदर थ्री, तो ये कैसे चलेगा, मतलब ये भी आपका राइट आंसर नहीं हो सकता। बाकी अगर मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पे देखो रूट थ्री को पहले लिखा, फिर यहाँ पे बीच में प्लस, मतलब ये भी आपका राइट आंसर नहीं हो सकता। इसका राइट आंसर ये होगा, कौन सा बताओ लिख करके। देखो ये प्लस की जगह पे माइनस होना चाहिए, जिसमें मतलब ये सारे ऑप्शन में से कोई भी आंसर राइट नहीं है, ठीक है। तो फिर हम क्या करेंगे, अगर आंसर राइट नहीं है तो फिर हम क्या करेंगे, तो हम खुद से बनाएंगे सही आंसर को। कैसे, ये देखो, ये जो सी है ना बच्चों, इसी को आप लोग टिक कर लीजिएगा और यही आपका राइट आंसर होगा। ये जो थ्री है ना, इसको फाइव बना लो और ये जो फाइव है ना, इसको आप थ्री बना लो, फिर हो गया ना। देखो टू रूट फाइव प्लस की जगह पे माइनस, फिर आ गया रूट थ्री, ठीक, सिंपल था ना। वैसे एग्जाम में ऐसा नहीं आएगा, बिल्कुल चिंता मत करो, जब भी एग्जाम में देंगे ना तो अच्छे से ऑप्शन दिया रहेगा। यहाँ पे हो सकता है प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई हो, इसकी वजह से ऐसा हुआ है। अब ये वाला देख लीजिए, इसमें क्या लिखा है, द वैल्यू ऑफ दिस, यानी कि ये जो एक्सप्रेशन दिया गया ना, इसका वैल्यू हम लोगों को फाइंड करना है, ठीक है। तो देखो बच्चों, इसमें माइनस भी है, प्लस भी है, मल्टीप्लिकेशन भी है, तो क्या पहले किया जाए, इसको कैसे सॉल्व किया जाए। तो एक बात बताऊं आप लोगों को, अगर आप इसको डायरेक्टली मतलब अपने मन से पहले प्लस कर दूं, पहले माइनस कर दूं, मल्टीप्लिकेशन कर दूं, ऐसे करोगे ना तो आपको आंसर नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको एक रूल जो है वो लगाना पड़ेगा। कौन सा नियम बच्चों याद है आप लोगों को, क्लास सेवन्थ में आप लोगों ने पढ़ा था, बहुत ही फेमस है बॉडमास, ठीक है। मैंने आप लोग को बोला था कि आप मतलब जब भी मैथ पढ़ोगे ना, ठीक है, इस तरीके का एक्सप्रेशन जब भी आएगा तब आपको इसी रूल की ज़रूरत पड़ेगी बॉडमास की। बी फॉर क्या होता है, ब्रैकेट, यानी सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करो, फिर उसके बाद ओ फॉर क्या होता है, ऑफ, यानी ऑफ वाला कुछ आया तो पहले उसको सॉल्व करो, फिर उसके बाद डिवीज़न करने का, फिर मल्टीप्लिकेशन करो और फिर उसके बाद से एडिशन, और लास्ट में क्या किया जाता है, सब्ट्रैक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम लोग कुछ ऐसा ही करने वाले हैं। चलो फिर सॉल्व करते हैं, ध्यान से देख लो, एकदम आसान है। और एक और बात भूलिएगा नहीं, ये मॉड्यूलस के अंदर है। मॉड्यूलस के अंदर होने का मतलब क्या है कि अंदर अगर माइनस है तो बाहर निकलने के बाद वो क्या बनेगा, प्लस ही बनेगा, और प्लस है तो प्लस ही बनेगा, ठीक है। चलो देख लेते हैं modulus thirteen plus seven into four, ठीक। हाँ, अब देखो यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करना चाहिए। तो बताइए ब्रैकेट कहाँ पर है, यहाँ पर है, तो पहले हम इसको सॉल्व करेंगे। तेरह और सात कितना होता है, बीस। चलो ब्रैकेट को तो हमने सॉल्व कर दिया, ठीक। फिर उसके बाद क्या करना चाहिए, देखो यहाँ पे माइनस है और मल्टीप्लिकेशन है, तो क्या लिखा है, पहले मल्टीप्लिकेशन करो बाद में सब्ट्रैक्शन। तो पहले सब्ट्रैक्शन मत करना, ये बारह को ऐसे ही रहने दो, पहले मल्टीप्लाई करो। ट्वेंटी फोर ज़ा क्या होता है, एटी। चलो बच्चों अब माइनस कर दो, तो बारह माइनस अस्सी, यानी कि अस्सी में से बारह को माइनस करना पड़ेगा, दस में से दो गया तो आठ और सात में से एक गया तो छः, यानी क्या आएगा बच्चों, माइनस सिक्सटी एट, है ना, क्योंकि दोनों में से बड़ा नंबर कौन सा है, ये वाला नंबर बड़ा है, ठीक है, और ये किस में है, माइनस में है, इसके लिए इसका आंसर किस में आएगा, माइनस में ही आएगा, ठीक है। अब इसको मॉड्यूलस के बाहर निकालो, तो आपको बताया था ना मॉडल मतलब मॉड्यूलस के अंदर अगर कोई नम, अगर कोई नंबर निगेटिव है तो वो बाहर निकलने के बाद पॉजिटिव ही बनता है, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर क्या आ जाएगा बच्चों, प्लस सिक्सटी एट, और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो बताइए प्लस सिक्सटी एट है कहाँ पर, ये है ना, ये तो माइनस में है, ये देखो ये, तो यही है स्टूडेंट्स आपका राइट आंसर। इसको आप लोग टिक कर लो अच्छे से, लॉक कर दो, ठीक है, भागने ना पाए ऐसे, पूरा चारों तरफ से बंद कर दो। एग्जाम में ऐसे बंद नहीं करना, अगर इस टाइप का क्वेश्चन आया ना ऐसे करके ऐसे टिक करने का, ठीक है। ऐसा नहीं मैं आपको बंद करके बता रही हूँ, आप भी बंद करने लगोगे। पता है मैं वो क्यों नहीं करती, क्योंकि देखो ऐसा अगर हम टिक करेंगे ना तो मतलब वो अच्छे से दिखता नहीं है, पता नहीं चलता है, ठीक है। तो आपको, आपके लिए मैं क्या करती हूँ, पूरा बॉक्स ही बना देती हूँ ताकि पूरा अच्छे से देख लो कौन सा आंसर राइट है, ठीक है। बाकी एग्जाम में ऐसे मत कीजिएगा। यस, तो यहाँ पे फाइनली आपका ये जो Question number 1 है ना स्टूडेंट्स, ये हो चुका है कंप्लीट, ठीक है। सारे ही क्वेश्चंस हमने कंप्लीट कर लिए, 10 क्वेश्चंस दिए गए थे ना इसके अंदर, सब कुछ हो चुका है। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, जो आगे के क्वेश्चंस है ना उनको हम सॉल्व करेंगे। तो ये जो हमारा प्रॉब्लम सेट है ना, इसको हम कितने पार्ट्स में कंप्लीट करेंगे, तो 3 पार्ट में, ठीक है। जैसे ये वाले पार्ट में हमने Question number 1 देखा, अभी जो सेकंड पार्ट है ना स्टूडेंट्स, सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, चिंता मत करो, ठीक है। उसमें हम क्या करेंगे, Question number 2, 3, 4 और 5 करेंगे, ठीक है। और फिर उसके आगे आने वाला जो वीडियो होगा उसमें हम सॉल्व करेंगे Question number 6, 7 और 8, ठीक है। इस तरीके से हम लोग, अ, ये जो हमारा problem set 2 है इसको हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक। यस, और चैप्टर नंबर 1 तो ऑलरेडी कंप्लीटेड ही है, आप लोग जाइए प्लेलिस्ट में और देखिए पिछले वीडियोस को, ठीक है। देखो हर एक लेसन के लिए अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप लोग को ज़्यादा ढूंढना नहीं पड़ेगा। प्लेलिस्ट में जा करके आप सारे वीडियोस को लाइन से देख सकते हो। हर एक क्वेश्चन को मैंने पूरा सॉल्व करवाया है, ठीक है। और बाकी Telegram चैनल को नहीं आप लोगों ने ज्वाइन किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि नोट्स आपको कहाँ पर मिलेंगे तो Telegram चैनल में, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा Telegram चैनल का, तो वहाँ से जाकर के ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है बच्चों। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आगे वाले क्वेश्चंस के साथ। Good bye everyone.